हलो फ्रेंज आज हम आपको श्काने वाले हैं मतका गले में यूनिक दिजाएंगे एकदम नई दिजाएंगे तो यह देखिए यह सब हमने बुक्रम ले लिया है बुकरम पे हम निसान लगाएंगे सबसे पहले गले का यहां से डाइ इंच का गले की डाइ इंच पे हम ऐसे निसान लगाएंगे अब हम गले की जो लेनी है अब हम गले की जो लेनी वाले हैं 9 इंच की लेने वाले हैं तो 9 इंच पे हम ऐसे निसान लगाएंगे और शीदा कर देंगे इसको सीदा कर दिया है हमने इसके निसान को यहां से भी हम इसको ऐसे सीदा कर देंगे अब देखिए यहां से हम इसकी ऐसे गुलाई करेंगे ऐसे गुलाई करने हमें इसकी और ऐसे ही बरावन निशान लगाते हुए हम इसको भी ऐसे गुलाई करके सीधा कर लेंगे अब हम सबसे पहले इसकी कटिंग कर लेते हैं अब देखिए आप हम इसको ऐसे इसके ऊपर रखेंगे और इसको हरका सा दबाते हुए ऐसे इस वाले पर पर भी निशान लगा लेंगे और इसको ऐसे हम छोक से यह हम निशान लगा लिया है अब इसके निशे हम अस्तल का कपड़ा लेंगे यह देखिए हमने इसका यह अस्तल काट लिया है अब इस अस्तल को हम इस पर ऐसे अटेज करेंगे मोटते हुए इस लाई लगाएंगे यह करके अब इसको ऐसे फोल्ड करके बीच में कटका निशान लगाएंगे अब इस लाउज को हम ऐसे सीधा करेंगे इसके उपर हम इसको रखेंगे गले को इसके अब इसको रखेंगे इसको बरावर रखना एकदम तोनों साइड इसको बीच में यह लाइन जो है बीच में आने चाहिए अगर जरावी क्रेडा हो गया तो गला हमारा को जाएगा इस तरह करना थोड़ा थोड़ा में इस तरह निकालना है यह हमने कट कर लिया अब इसमें हम छोड़ी छोड़ी कट्स लगा लेते हैं ताकि इसे फोल्ड करने में कोई दिक्कत ना हो कट्स लगाने के बाद अब हम इसको देखिए ऐसे फोल्ड करेंगे अंदर की तरह को इस तरह फोल्ड करके अब हम इस पर एक श्लाई ऐसे लगाएंगे कच्छी श्लाई लगा लिया है अब इसके बाद हमें क्या करना है यह देखिए हम इसका यह बीच वाला पाट लेंगे और इसको एसे फोल्ड करेंगे ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम इसको इसके अंदर ऐसे डालेंगे यह देखिए यह बीच वाली निशान तक लेना है हमें इसको यह देखिए पहले बीच वाली पर हमें ऐसे निशान लगा लेते हैं यह हमारा बीच का निशान है इसको ऐसे फोल्ड करके देख लेते हैं एक बार यह देखिए यह हमारा बीच का निशान है अब देखें ये बीच वाले निशान तक हम इसको ऐसे मिलाएंगे और यहां से ऐसे निशान लगाते हुए यह देखें हमने इसको ऐसे रखा है और इस तरह उपर से बुलाई करते हुए अब देखें हमने इसके अंदर ऐसे रखेंगे यहां पर आदा आदा इंच अंदर की तरफ आ जाए और इसको देखें इसके एक इंच दूरी पर रखना है इदर अब देखें अब यहां से हमें ऐसे निशान लगाना है इस तरह निशान लगाएंगे इस पर एक अंदर की तरफ इस तरह निशान लगा लेंगे और इसके कटिंग कर देंगे इसको तो हम इस तरह काटेंगे और देखें यह वाला जो निशान लगाया है हम इसके इसको इस तरह आदा आदा इंच से बाहर की तरफ लेते हुए काटेंगे अब देखें इसको हम बीच में से ऐसे कट कर देंगे कट करने के बाद देखेंगे हम दोनों साइड के लिए बनाए हैं एक इस तरफ लगाएंगे इसको यह देखें इस तरफ और यहां पर हम तनी लगाएंगे तो हम देखें यह वाला कपड़ा लेंगे जो इसमें मेच कर रहा है इसके जो फूलें में मेच कर रहा है वाला कपड़ा यह देखें यह ब्राउन कलर का कपड़ा हमने ले लिया है और इसको हम इसके अंदर ऐसे रखेंगे और ऐसे चारो तरफ लगा लेंगे, इन दोनों को हमने ऐसे बनाया है, लगा लेंगे, यह देखी हैं, हमने इनको पाइपन लगा कर लिया है, अब आम इंको देखे आसे लगाएंगे इस तरप उ आसे लगाएंगे इसको इस तरप आसे लगाएंगे बरावर बरावर रखना है नहीं जड़ा भी दरूबर नहीं करना है यह देखे हमने इनको लगा लिया इस में अब हम इसके उपर इस यह वाली लखाएंगे ऐसे करके आसे लगाएंगे इस तरप एक इंच की दूड़ी पे इस देखे हमारे कले का लियान त्यार हो चुका है अगर आपको उमारे कले का लियान त्यार हो चुका है तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे वीडियो का नाट्यूक्रिशन सबसे पहले आप तक पहुंच सकी और हमारी चैनल को लाइक करें झाल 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 झाल